नमस्कार प्यारे छात्रों, कैसे हो आप? आज हम अपने पाठ्यपुस्तक के एकादशः पाठ है प्राणेभ्यो अपि प्रियः सुहृद, इसका हम अध्ययन करेंगे। प्राणेभ्यो अपि प्रियः सुहृद, सुहृद हम कहते हैं मित्र को, प्रिय यानी प्रिय या प्यारा, प्राणेभ्यो अपि यानी प्राणों से भी, अपि का अर्थ होता है भी, यानी मित्र है वो प्राणों से भी प्यारा होता है। जो मित्र होता है वो हमें हर परिस्थिति के अंदर हमारे काम आता है और हम उसको हर परिस्थिति के बारे में बता देते हैं। यानी हम अपनी जो मन की बात होती है उसको हम केवल मित्र को ही बताते हैं, हर किसी से हम अपनी बातों को नहीं बताते हैं। इसीलिए कहा गया है कि जो मित्र होता है वो क्या होता है, प्राणों से भी अधिक प्यारा होता है। तो पढ़ते हैं हम इस पाठ के परिचय को। पाठ परिचय क्या है इस पाठ में विशेष जानते हैं। प्रस्तुत नाट्यांश महाकवि विशाखादत्त द्वारा रचित मुद्रा राक्षसम, यानी यह जो पाठ पढ़ रही हैं, ये जो नाट्यांश हमने पहले भी पढ़ा था राम और लव और कुश वाला, उसी प्रकार से ये भी एक नाटक का ही अंश है। और वो नाटक कौन सा है, मुद्रा राक्षसम। मुद्रा राक्षसम नाम का कोई नाटक है, उस नाटक के प्रथम अंक से, प्रथम अंक से उद्धृत किया गया, प्रथम अंक से इसको लिया गया है। नंदवंश का विनाश करने के बाद उसके हितैषियों को खोज खोज कर पकड़ने के क्रम में, यानी नंदवंश था उसका विनाश करने के बाद में उसके जो हितैषी हैं उनको खोज खोज कर पकड़वाने के क्रम में चाणक्य अमात्य राक्षस एवं उसके कुटुंबियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए चंदन दास से वार्तालाप करता है। कौन? चाणक्य। उनको पकड़ने के लिए क्या करता है, चंदन दास से वार्तालाप, चंदन दास से वार्तालाप करता है। किंतु चाणक्य को अमात्य राक्षस के विषय में कोई सुराग नहीं देता हुआ चंदन दास अपनी मित्रता पर दृढ़ रखता है, यानी उसको कोई उसके बारे में सुराग नहीं देता हुआ अपनी मित्रता पर विश्वास रखता है, यानी मित्र है मेरा। उसके मैत्री भाव से प्रसन्न होता हुआ भी चाणक्य जब उसे राजदंड का भय दिखाता है, यानी उसके मैत्री भाव से प्रसन्न होता हुआ भी चाणक्य जब उसको क्या करता है, राजदंड का भय दिखाता है, तब चंदन दास राजदंड भोगने के लिए भी सहर्ष प्रस्तुत हो जाता है। यानी मित्रता इतनी कि उसको अगर राजदंड के द्वारा जो दंड दिया जा रहा है उस दंड को भी भोगने के लिए वो मित्र के लिए तैयार हो जाता है। इस प्रकार अपने सुहृद के लिए सुहृद के लिए प्राणों का भी उत्सर्ग करने के लिए तत्पर चंदन दास अपनी सुहृद निष्ठा का एक ज्वलंत उदाहरण प्रस्तुत करता है। यानी मित्र प्राणों से भी प्यारा होता है और उसको राजा के द्वारा जो दंड दिया जा रहा है उस दंड को वो स्वीकार कर लेता है। किसके लिए? अपने मित्रों के, अपने मित्र के लिए। यानी मित्रता जो होती है वो में प्राणों से भी प्यारी होती है। तो देखते हैं हम इस पाठ में किस प्रकार से वो राजा के दंड को स्वीकार करता है, जानते हैं। चाणक्य वत्स मणिकार श्रेष्ठिनम चंदन दासम इदानीम द्रष्टुम इच्छामि। शिष्य तथेति निष्क्रम्य चंदन दासेन सह प्रविश्य प्रविश्य इतः इतः श्रेष्ठिन उभौ प्रीक्रामतः। शिष्य उपसृत्य उपाध्यायात अहम श्रेष्ठी चंदन दास है। चंदन दास क्या कहते हैं? जयत्वार्य। चाणक्य श्रेष्ठिन स्वागतम ते अपि प्रचीयन्ते संव्यवहाराणाम वृद्धि लाभाः। क्या होता है? चाणक्य क्या कहते हैं? बेटा प्रिय जोहरी सेठ चंदन दास को इस समय देखना चाहता हूं, यानी मैं उनसे मिलना चाहता हूं। वत्स मणिकार श्रेष्ठीनम चंदन दास इदानीम द्रष्टुम इच्छामि, कि मैं जोहरी सेठ जो चंदन दास है इस समय उनको देखना चाहता हूं, उनसे मिलना चाहता हूं। शिष्य क्या कहता है? तथैति, ठीक है वैसा ही हो। निकल कर चंदन दास के साथ प्रवेश करके इधर से इधर, इधर से इधर से सेठ जी और दोनों घूमते हैं। यानी जैसे ही वो चाणक्य कहते हैं कि मैं चंदन दास से मिलना चाहता हूं, तब वो शिष्य वो जाता है और चंदन दास के साथ प्रवेश करता है, दोनों साथ में प्रवेश करते हैं और उनको कहता है आइए आइए इधर से आइए, और दोनों क्या करते हैं उधर घूमते हैं। शिष्य पास जाकर, उपसृत्य यानी पास जाकर, उपाध्याय अहम श्रेष्ठी चंदन दास है, अयम श्रेष्ठी चंदन दास है। पास जाकर कहते हैं आचार्य जी यह सेठ चंदन दास है, उनको साथ में लेके जाता है और कहता है यही कौन है? सेठ चंदन दास है। चंदन दास जयत्वार्य है, आर्य की जय हो, आर्य की जय हो। चाणक्य कहते हैं श्रेष्ठिन स्वागतम ते अपि प्रचीयन्ते स्वव्यवहाराणाम वृद्धि लाभः। सेठ तुम्हारा स्वागत है, स्वागतम ते आपका स्वागत है। क्या व्यवहारों का लाभ बढ़ रहे हैं? यानी व्यवहारों के यानी कारोबार में लाभ बढ़ रहे हैं, जो व्यवहारों का कारोबार है उसमें क्या लाभ हो रहा है, आपको लाभ हो रहे हैं। तो क्या कहते हैं चंदन दास जी? आत्मगतम, आत्मगतम अत्यादर सटनीय प्रकाशम अथ किम आर्यस्य प्रसादेन अखंडिता में वणिज्या। क्या कहते हैं? मन ही मन में, आत्मगतम यानी मन ही मन में अधिक समान शंका के योग्य है। मन ही मन सोचता है ऐसे कि अधिक समान शंका के योग्य है। फिर प्रकट रूप से और क्या, आर्य की कृपा से मेरा व्यापार अखंडित है, कि आर्य की कृपा से मेरा व्यापार क्या है, अखंडित है।
चाणक्य कहते हैं, भो श्रेष्ठिन प्रीताभ्य प्रकृतिभ्य है प्रीति प्रियम इच्छन्ति राजा न है। अरे सेठ, प्रसन्न स्वभाव वाले लोगों से राजा लोग उपकार के बदले किए गए उपकार को चाहते हैं। यानी अरे सेठ, प्रसन्न स्वभाव वाले जो लोग होते हैं, जो राजा लोग हैं, वो उपकार के बदले क्या चाहते हैं? उपकार को ही चाहते हैं। चंदन दास क्या कहते हैं? आज्ञापयतु आर्य किम कियत च अस्मत् जनादिश्यते इति। कहिए आर्य आज्ञा दें, क्या और कितना इस व्यक्ति से आशा करते हैं? नहीं उपकार चाहते हैं वो, तो आप मुझसे कितना चाहते हैं, क्या चाहते हैं, कितनी उम्मीद रखते हैं, बताइए आप मुझसे क्या आशा करते हैं। तो चाणक्य कहते हैं, भो श्रेष्ठिन चंद्रगुप्त राज्यमिदम न नंद राज्यम नंदस्येव अर्थ संबंध है प्रीतिम उत्पादयति चंद्रगुप्त से तु भवताम परिक्लेश एव। क्या कहते हैं? अरे सेठ, यह चंद्रगुप्त का राज्य है, नंद का राज्य नहीं, क्योंकि नंद के राज्य को तो समाप्त कर दिया था नंद के वंश को। तो कि अरे सेठ, यह चंद्रगुप्त का राज्य है, नंद का राज्य नहीं है। नंद का राज्य ही धन से प्रेम रखता है, मुझे धन नहीं चाहिए। जो चंद्रगुप्त अपने नंद का जो राज्य था उसको धन चाहिए था, मुझे धन से प्रेम नहीं है। चंद्रगुप्त तो आपके सुख से ही प्रेम रखता है, आप सुखी हो मुझसे इसी से प्रेम है, मुझे धन या पैसा नहीं चाहिए, क्योंकि यह राज्य नंदवंश का नहीं, किसका है? चंद्रगुप्त का राज्य है। तो देखते हैं हम आगे। चंदन दास सहर्षम आर्य अनुग्रहितो अस्मि। चंदन दास खुशी के साथ, सहर्षम खुशी के साथ, खुशी के साथ आर्य आभारी हूं, हे आर्य आभारी हूं। चाणक्य भो श्रेष्ठिन स चापरिक्लेश है कथम विभार्वती इति ननु भवता प्रष्टव्यास्मय। कि हे सेठ, और वह दुख का अभाव कैसे उत्पन्न होता है, यही आपसे पूछने योग्य है। यानी वह दुख का जो भाव अभाव है वो कैसे उत्पन्न होता है, यही आपसे पूछने योग्य है। तो चंदन दास कहते हैं क्या आज्ञा पयतु आर्य, आज्ञा दीजिए, आज्ञा दो महाराज आप तो। तो चाणक्य कहते हैं राजनी अविरुद्ध वृत्तिर्भव। क्या कहते हैं? राजा में विरुद्ध व्यवहार वाला न हो, यानी राजा में, यानी राजा के लिए आप विरुद्ध व्यवहार वाले मत बनो। राजा के लिए क्या करो, विरुद्ध जो विपरीत व्यवहार है ऐसे मत बनो। चंदन दास, चंदन दास क्या कहते हैं? आर्य कह पुरधन्यो पुनर्धन्यो राज्ञो विरुद्ध इति आर्येण अवगम्यते। चंदन दास कहते हैं आर्य फिर कौन अभागा राजा के विरुद्ध है, यानी राजा के विरुद्ध हो कौन सकता है, ऐसा कौन है अभागा, ऐसा आर्य समझते हैं। यानी ऐसा आर्य समझते हैं, आप समझते हो कि भाई जो राजा के विरुद्ध है ऐसा कौन है, ऐसा अभागा कौन है जो राजा के विरुद्ध है, नहीं हो सकता ऐसा। तो चाणक्य, भवान एव तावत प्रथमम। चाणक्य कहते हैं सबसे पहले तो आप ही हैं, सबसे पहले तो आप ही हैं जो राजा के विरुद्ध हैं। चंदन दास कर्णौ पिधाय, कानों को छूकर बद्ध करके, कानों को छूकर बद्ध करके क्या कहता है? शांतम पापम, क्षमा कीजिए, क्षमा कीजिए, शांतम पापम, क्षमा कीजिए, क्षमा कीजिए। कीदृशस्तु तुणाम अग्निना सह विरोध है, कीदृशस्तु तुणाम नाम मग्निना सह विरोध है, यानी क्षमा कीजिए, क्षमा कीजिए, सूखी घासों का, सूखी घासों का आग के साथ कैसा विरोध, यानी सूखी घास है वो तो आग में डालने पर जलेगी, उसका कैसा विरोध। तो चाणक्य कहते हैं अयमीदृशो विरोध है यतत्वम अद्यापि राजा पथ्यकारिणो अमात्य राक्षस्य गृहजनम स्वगृहे रक्षसी। चाणक्य क्या कहते हैं कि यह ऐसा विरोध है कि तुम आज भी राजा का बुरा करने वाले अमात्य राक्षस के परिवार को अपने घर में रखते हो, उसके घर पे रुका हुआ था। तो चाणक्य ने कहा कि यह ऐसा विरोध है कि तुम आज भी राजा का बुरा करने वाले, जिसने राजा का बुरा किया है उस अमात्य राक्षस के परिवार को अपने घर में रखते हो, और उनके जो मित्र थे उनको उन्होंने घर में रख रखा था होगा। चंदन दास है, हे आर्य यह झूठ है, आर्य अलिम के तत्, यह झूठ है, किसी दुष्ट ने आर्य को गलत कहा है। केनाप आर्यन आर्य निवेदितम, कि किसी दुष्ट ने आपको क्या कहा है इसके बारे में गलत कहा है, ऐसी बात तो नहीं है। चाणक्य भो श्रेष्ठिन अल्मा संकया भीता पूर्व राजपुरुषा पौराणाम इच्छतापि गृहेषु गृहजनम निक्षिप्य देशांतरम व्रजन्ति तत्तस्त प्रच्छादनम दोषम उत्पादयति। क्या कहा कि चाणक्य कहते हैं हे सेठ आशंका यानी संदेह मत करो। चाणक्य कहते हैं हे सेठ संदेह मत करो, डरे हुए भूतपूर्व राजपुरुष पर नगरवासियों की इच्छा से भी उसके घरों में परिवारजन को रखकर यानी छोड़कर दूसरे स्थानों को चले जाते हैं, तो उससे उन्हें छिपाने का दोष पैदा होता है कि हे सेठ संदेह मत करो, डरे हुए भूतपूर्व जो राजपुरुष पुरुष हैं उन नगरवासियों की इच्छा से भी घरों में, उनके जो घरों में परिवार जन को रखकर यानी छोड़कर दूसरे स्थानों को चले जाते हैं, उससे उन्हें छिपाने का दोष पैदा होता है, यानी इससे भी उन्हें छिपाने का दोष है वो लग जाता है। चंदन दास कहते हैं एवं नु एवं तस्मिन समय आसीदस्मत् गृहे अमात्य राक्षस्य गृहजन इति। क्या कहा? निश्चय से ऐसा ही है, उस समय हमारे घर में अमात्य राक्षस का परिवार था। चंदनदास ने कह दिया सही है, निश्चय ऐसा सही है कि उस समय तो मेरे घर में क्या था, अमात्य राक्षस का परिवार था। फिर चाणक्य क्या कहते हैं, पूर्वम अनृतम इदानीम आसीत इति परस्पर विरुद्धे विरुद्धे वचने, कि पहले झूठ अब था, ये दोनों आपस में विरोधी वचन है। पहले तो आपने कहा नहीं था, पहले तो झूठ बोला, और अब आप क्या कह रहे हो? था। ये दोनों आपस में क्या है? विरोधी वचन है। तो चंदन दास कहते हैं, आर्य तस्मिन समय आसीद समृद्ध गृहे अमात्य राक्षस गृहजन इति। चंदन दास कहते हैं, आर्य उस समय हमारे घर में अमात्य राक्षस का परिवार था, उस समय हमारे परिवार के अंदर अमात्य राक्षस था, इसलिए मैंने ऐसा कहा था। तो देखते हैं आगे। चाणक्य अथेदानीम क्व गतः। चाणक्य कहते हैं अब इस समय कहां गया है, अब इस समय कहां गया है? चंदन दास है न जाना, मैं नहीं पता, मैं नहीं जानता कहां गया है। चाणक्य कथम न ज्ञायते नाम भो श्रेष्ठिन सिरसी भयम अति दूरम तत्प्रतीकार है। क्यों नहीं जानते हो हे सेठ, सिर पर डर है, उसका समाधान बहुत दूर है। यानी क्यों नहीं जानते हो हे सेठ, सिर पर डर है और उसका समाधान बहुत दूर है, यानी समाधान है उसका बहुत दूर है, डरो मत। तो चंदन दास कहते हैं आर्य किम मे भयम दर्शयसि संतमपि गेहे अमात्य राक्षस्य गृहजनम न समर्पयामि किम पुनर्संतम। क्या कहते हैं आर्य, क्यों मुझे डर दिखाते हो, यानी मुझे डरा क्यों रहे हो, डर क्यों दिखाते हो? अमात्य राक्षस के परिवार के घर में होने पर भी नहीं समर्पित करता, यानी मैं उसके होने पर भी घर में समर्पित नहीं करता, फिर न होने पर तो बात ही क्या है। यानी मैं डर तो जब था तब नहीं डरा था, उसको है ही नहीं, तो फिर मैं क्यों डरूं, तो इसमें डर की वाली बात ही क्या है। तो चाणक्य क्या कहते हैं, चंदन दास एस एव ते निश्चय है। हे चंदन दास, यही तुम्हारा निश्चय है, ये जो तुम्हारा निश्चय है वो यही है। चंदन दास बाढ़म ऐसा एव में निश्चय है। चंदन दास कहते हैं हाँ यही मेरा निश्चय है। चाणक्य स्वगतम अपने मन में क्या करते हैं, साधु चंदन दास साधु, साबास चंदन दास साबास। कैसे? और कहा सुलभेस्वर्थालाभेषु पर संवेदने जने क इदम दुष्करम कुर्यादि दानी दानीम शिविनाम विना। सुलभे स्वार्थलाभेषु पर संवेदने जने कम इदम कम इदम दुष्करम कुर्यादिदान कुर्यादिदानीम शिविनाम विना। कि दूसरे की वस्तु को समर्पित करने पर बहुत धन का लाभ सरल होने की स्थिति में दूसरों की वस्तु की सुरक्षा रूपी कठिन कार्य को एक शिवी को छोड़कर तुम्हारे अलावा कौन कर सकता है। कि दूसरे की वस्तु को समर्पित करने पर बहुत धन का लाभ सरल होने की स्थिति में दूसरे की वस्तु की सुरक्षा रूपी कठिन कार्य को एक सीवी को छोड़कर, यानी सीवी के अलावा और कौन कर सकता है, सिर्फ तू ही कर सकता है, वो तो तू ही है उसके अलावा जो ऐसा कर सकता है। तो इस प्रकार हमारा जो प्राणेभ्योऽपि प्रियः सुहृद् पाठ है वो यहीं पर समाप्त होता है। और हमने इस पाठ में चाणक्य और चंदन दास के संवाद को पढ़ा और उनके संवाद से हमने जाना इनकी मित्रता के बारे में और उन अंत में उन्होंने कष्ट को चुनना स्वीकार करते हैं और अपने मित्र के लिए। और मिलते हैं हम अगले पाठ में। जय हिंद, जय भारत, जय तु भारतम, जय तु संस्कृतम। धन्यवाद।